हाय दोस्तों, एकता टेक्निकल कोचिंग में आपका स्वागत है। मैं जितेंद्र सर आज दिवाली के दिन स्पेशल जीके लेकर के हाजिर हूँ और इसमें प्राचीन भारतीय इतिहास से संबंधित बहुत ही इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है और ये क्वेश्चन आपके किसी भी परीक्षा में कम से कम दो से तीन क्वेश्चन ज़रूर फंसेंगे। हम आशा करते हैं कि हमारा वीडियो आपको निश्चित रूप से ही अच्छा लगेगा और आप हमारे चैनल पर अगर नए हैं तो हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें। चलिए दोस्तों, समय को बर्बाद ना करते हुए प्रारंभ किए जाते हैं क्वेश्चन। यहाँ पहला क्वेश्चन है, भारतीय दर्शन, भारतीय दर्शन की प्रारंभिक शाखा कौन सी है? यहाँ पहला क्वेश्चन जो है ये भारतीय दर्शन की प्रारंभिक शाखा जो है आपकी, भारतीय दर्शन की प्रारंभिक शाखा यहाँ पूछा गया है और ये है आपका कौन सा, सांख्य दर्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भाग और बलि, ठीक है, भाग और बलि थे राजस्व के स्रोत। तो ये बलि जो थी ये कोई भी अनाज वगैरह जब किसी आ, किसान लोग जो राजाओं के समय में जब उत्पादन करते थे तो उसमें से कुछ भाग, जैसे एक बटे एक बटे छः भाग है, एक बटे दस भाग है, ऐसे वहाँ पर दिया जाता था। तो राजा के पक्ष में ही जाता था, वही बलि और भाग होता था। ठीक है, कर्म का सिद्धांत प्रतिपाद सॉरी संबंधित है मीमांसा से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वासुदेव कृष्ण, वासुदेव कृष्ण की पूजा सर्वप्रथम किसने प्रारंभ की? भागवत ने। अगला क्वेश्चन है कपिल मुनि द्वारा, अगला क्वेश्चन यहाँ पर लिखा है कपिल मुनि मुनि द्वारा प्रतिपादित दार्शनिक प्रणाली। तो सांख्य दर्शन है सबसे पहले जो कपिल मुनि ने प्रारंभ किया था। उपनिषद पुस्तकें हैं, तो याद रखना दोस्तों, दर्शन पर ये क्वेश्चन कई बार परीक्षाओं में आ चुका है और ये भी क्वेश्चन कई बार आया है, योग दर्शन के प्रतिपादक कौन से हैं, ठीक है, तो पतंजलि याद रखना और न्याय दर्शन के जब पूछे जाएं तो गौतम याद रखना दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन अगला है, छठी शताब्दी ईसा पूर्व के सोलह महाजनपदों के विषय में बौद्ध धर्म, सोलह महाजनपदों के विषय में बौद्ध ग्रंथ से जानकारी मिलती है। तो ये सोलह महाजनपदों का वर्णन अंगुत्तर निकाय में, और ये निकाय जो है बौद्ध धर्म से संबंधित है और सोलह महाजनपदों का इसमें वर्णन किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, न्याय दर्शन को प्रचालित किया था। तो याद रखना, अभी ऊपर भी मैंने बता बता दिया है कि जो न्याय दर्शन है इसका प्रचालन किया था गौतम ने, ठीक है, और यहाँ पर योग दर्शन जो पूछा गया था इसका प्रचालन किया था पतंजलि ने। अगला क्वेश्चन है, आजीवक संप्रदाय के संस्थापक थे, तो मक्खी गोसाल। ये अभी हाल ही में जो एसएससी की परीक्षा हुई है इसी में ये क्वेश्चन पूछा गया है। अगला क्वेश्चन है, ऋग्वेद, ऋग्वेद संहिता का नौवां मंडल पूर्णतः समर्पित है तो सोमदेव से। और दोस्तों याद रखना कि उस समय सोम जो था ये पेय पदार्थ के देवता थे और सोम जो था ये एक प्रकार का रस था जिसको प्रेजेंट टाइम में ताड़ी के नाम से जाना जाता है। तो देवताओं की ये एक प्रकार की दारू थी। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर, प्रसिद्ध दस राजाओं का युद्ध किस नदी के किनारे लड़ा गया? तो परुष्णी, या इसी का दूसरा नाम है रावी नदी। ये प्राचीन काल का नाम है और ये रावी जो है ये नया नाम है। तो रावी नदी जो है ये उत्तर भारत में है दोस्तों, याद रखना, पंजाब की तरफ। आगे वैदिक युगीन सभा थी तो मंत्रिपरिषद से संबंधित थी ये। अगला है सर्वाधिक ऋग्वैदिक सूक्ति समर्पित हैं, तो याद रखना एक देवता थे जो इतिहास में या ऋग्वेद में इनका पुरंदर के नाम से वर्णित हैं, इनको इंद्र कहा जाता है और ऋग्वेद में इनका नाम पुरंदर लिखा गया है। अगला क्वेश्चन है प्राचीन काल प्राचीन काल के महान विधि निर्माता थे, तो याद रखना दोस्तों मनु। ठीक है, मनु प्राचीन काल के महान विधि निर्माता थे और इन्होंने ये पहले पृथ्वी के पुरुष भी माने जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, प्राचीन नगर तक्षशिला किन नदियों के बीच स्थित है? तो याद रखना सिंधु और झेलम। ठीक है, तो सिंधु नदी और झेलम नदी ये श्रीनगर के आसपास हैं, ऊपर जम्मू कश्मीर के आसपास वहीं से निकली हुई हैं। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट अगला याद रखना, आर्य शब्द इंगित है तो श्रेष्ठ वंश से। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, सबसे पुराना वेद, तो दोस्तों याद रखना सबसे पुराना वेद जो है कौन सा है? ऋग्वेद। अगला क्वेश्चन है आपका, वेदों में से किस एक में जादुई माया या वशीकरण, ठीक है, तो शादी ब्याह, टोटके, जादुई माया, वशीकरण, ठीक है, ये सभी के सभी इनका वर्णन जो है अथर्ववेद में किया जाता है। राजाओं का न्याय और ये सब राजा से संबंधित जो है ना, या वशीकरण है या जो भी मैंने अभी बताए हैं, ठीक है, मतलब यहाँ दिया गया जादुई माया, वशीकरण और टोटके वगैरह, ये सब के सब जो हैं अथर्ववेद में ही वर्णित हैं। तो वेदों की संख्या चार होती है दोस्तों, याद रखना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस वेद में प्राचीन वैदिक युग की सभ्यता के बारे में सूचना दी गई? तो ऋग्वेद में दी गई वैदिक प्राचीन वैदिक युग के सभ्यता के बारे में सूचना ऋग्वेद में दी गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गायत्री मंत्र, ठीक है, किस पुस्तक से, सॉरी, किस पुस्तक में उल्लिखित है? तो याद रखना गायत्री मंत्र ऋग्वेद में उल्लिखित है। नेक्स्ट है, धर्मशास्त्रों में भू राजस्व की दर बढ़ाई गई, ठीक है, तो भू राजस्व की दर कितनी? उपज का एक बटे छवां भाग। अगला क्वेश्चन है, आरंभिक वैदिक साहित्य में सर्वाधिक वर्णित नदी है सिंधु। तो सिंधु नदी का सबसे ज़्यादा आरंभिक वैदिक साहित्य में सबसे ज़्यादा वर्णन सिंधु नदी का किया गया है। दोस्तों एक और आपकी जानकारी के लिए बता दें तो भारत का नाम हिंदुस्तान इसी नदी के नाम पर पड़ा है, जिसको सिंधु। आर्य लोग इस सिंधु नदी को इंदु नदी के नाम से जानते थे, इसीलिए इसको इंडिया भी कहने लगे थे। अगला क्वेश्चन है, किस वैदिक साहित्य में मोक्ष की चर्चा मिलती है? ये मोक्ष की चर्चा उपनिषदों में मिलती है और उपनिषद जो हैं ये दर्शन से संबंधित पुस्तकें हैं। यहाँ लिखा है कि मनुस्मृति संबंधित है, याद रखना दोस्तों, मनुस्मृति की रच-, रचना जो है मनु ने की थी और इनकी पत्नी का नाम श्रद्धा था। तो मनुस्मृति संबंधित है समाज व्यवस्था से, ठीक है। योग दर्शन के प्रतिपादक महर्षि पतंजलि, ये क्वेश्चन ऊपर भी था। इसके बाद यहाँ अगला क्वेश्चन दिया गया है, शुद्ध द्वैतवाद का प्रतिपादन किया तो वल्लभाचार्य। ये क्वेश्चन भी अभी हाल ही में यूपीपीसी सॉरी एसएससी की परीक्षा जो हो रही है इसी परीक्षा में पूछा गया है। अगला है, गायत्री मंत्र की रचना किसने की? तो गायत्री मंत्र की रचना विश्वामित्र थे, ठीक है। और ये गायत्री मंत्र का वर्णन ऋग्वेद में है, आप लोगों ने सुना होगा गायत्री मंत्र, अगर नहीं जानते हैं तो वही है ओम भूर्भुवस्सुवः तत्सवितुर्वरेण्यम, यही गायत्री मंत्र होता है। और गायत्री मंत्र सूर्य देवता को समर्पित है, दसवें मंडल में है ये गायत्री मंत्र ऋग्वेद के, दोस्तों याद रखना। अगला क्वेश्चन है, सत्यमेव जयते शब्द लिया गया तो मुंडक उपनिषद है, यहाँ पर मुंडक उपनिषद को मुंडको उपनिषद कहा जाता है, तो इसी उपनिषद में वर्णन है। अगला आया है, सांख्य दर्शन के प्रतिपादक हैं, तो अभी ऊपर ये क्वेश्चन दिया गया था, कपिल मुनि ने सांख्य दर्शन का प्रतिपादन किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व का पहला गणतंत्र, ठीक है। तो ये क्वेश्चन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि अब आगे आने वाली परीक्षाओं में ये क्वेश्चन निश्चित रूप से कहीं ना कहीं पूछ लिया जाएगा कि विश्व का पहला गणतंत्र कौन सा है, लिच्छवी वैशाली राज्य, और ये बिहार में पड़ता है। तो दोस्तों जानकारी के लिए बता दें, लिच्छवी से दिल्ली के बीच में एक superfast express, Licchavi superfast express के नाम से भी गाड़ी चलती है। नेक्स्ट अगला देखते हैं, जो ऋग्वेद है ये कौन से वेद किससे संबंधित हैं, इसके बारे में यहाँ जानकारी दी गई है। तो यहाँ लिखा है वेद है ऋग्वेद, स्रोत और प्रार्थना इसमें वर्णित है। यजुर्वेद में स्रोत और कर्मकांड, ठीक है। और इसके बाद सामवेद में, सामवेद में इस वेद को, सामवेद को भारतीय संगीत का जनक भी कहा जाता है, तो याद रखना संगीतमय स्रोत इसी में वर्णित हैं। इसके बाद यहाँ दिया गया अथर्ववेद, तो ये अथर्वा ऋषि इसके लेखक थे, ठीक है। और तंत्र मंत्र वशीकरण ये सभी औषधि के बारे में इसमें वर्णन किया गया है। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है, लुम्बिनी किसका जन्म स्थान है? तो दोस्तों याद रखना लुम्बिनी वन जो है ये नेपाल में पड़ता है और लुम्बिनी में बुद्ध, भगवान बुद्ध या महात्मा बुद्ध का जन्म हुआ था। अगला क्वेश्चन है, गौतम बुद्ध का जन्म किस स्थान पर हुआ था? अभी मैंने तुरंत बताया, लुम्बिनी वन नेपाल में इनका जन्म हुआ था। जैनियों के पहले तीर्थकर कौन थे? तो ऋषभदेव थे जैनियों के पहले तीर्थकर। ठीक है, याद रखें कि जैनियों के पहले तीर्थकर ऋषभदेव। महावीर की माता का नाम क्या था? त्रिशला नाम था महावीर की माता का नाम। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दिया गया है, बौद्धों का पवित्र ग्रंथ कौन सा है? तो त्रिपिटक है दोस्तों, याद रखना इसमें तीन पिटक हैं, विनय पिटक, अभिधम्म पिटक और सुत्त पिटक। ठीक है, तो बौद्धों के जो पवित्र ग्रंथ हैं ये त्रिपिटक हैं, इसमें तीन हैं, तीन, तीन पिटक हैं। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानव के दुखों के अंत के लिए, ठीक है, अष्टांगिक मार्ग की खोज किसने की थी? तो दोस्तों याद रखना अष्टांगिक मार्ग की खोज गया में गौतम बुद्ध ने की थी। ठीक है, और यही इन्होंने खोजा था अपनी तपस्या के दौरान। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है, बौद्ध धर्म, बौद्ध धर्म ने समाज के दो वर्गों को अपने हाथ जोड़कर एक महत्वपूर्ण प्रभाव छोड़ा, ये वर्ग है स्त्री और शूद्र। ठीक है, तो दोस्तों याद रखना। नेक्स्ट क्वेश्चन अगला दिया गया है, प्राचीन काल में, प्राचीन काल में स्रोत सामग्री लिखने के लिए, ठीक है, उपयोगी भाषा, तो ये ब्राह्मी लिपि जो है ये सबसे ज़्यादा उपयोग में लाई गई थी सम्राट अशोक के शासनकाल में। ठीक है, सम्राट अशोक के शासनकाल में। एक क्वेश्चन पूछा गया है कि सम्राट जो अशोक है ये किस राजवंश से संबंधित है? तो दोस्तों याद रखना अशोक के बाबा चंद्रगुप्त मौर्य थे और चंद्रगुप्त मौर्य ने मौर्य वंश की स्थापना की थी, तो ये मौर्यवंशी शासक था और तीसरा था। नेक्स्ट, बौद्ध धर्म में बुल का संबंध महात्मा बुद्ध के जीवन की किस घटना से संबंधित है? तो बुल का मतलब यहाँ पर सांड होता है, तो इसका, इसका संबंध जो है महात्मा बुद्ध के जन्म से है और कमल का संबंध उनकी, उनके ज्ञान की प्राप्ति से है। ठीक है, तो अगला क्वेश्चन दिया गया है, बुद्ध का अर्थ होता है, तो बुद्ध का अर्थ होता है ज्ञान की प्राप्ति, या इसी को संबुद्ध भी कहते हैं कि संपूर्ण ज्ञान की प्राप्ति। अगला, अगला यहाँ लिखा है पर्युषण पर्व, ठीक है, किसके द्वारा मनाया जाता है? तो जैनियों के द्वारा ये पर्व मनाया जाता है और ये पर्व भी कई बार परीक्षा में पूछा गया है, यहाँ आपके सामने ये मैट्रिक स्तर परीक्षा 2006 में इसमें भी आया है, इसके बाद भी कई परीक्षाओं में ऑलरेडी आ चुका है। अगला है एलोरा में गुफाएं शैलकृति मंदिर हैं। ठीक है, तो हिंदू धर्म से संबंधित बौद्ध और जैनियों के। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर है, बौद्ध ग्रंथों पिटकों की रचना किस भाषा में की गई? तो गौतम बुद्ध जो है ये प्राकृत भाषा से संबंधित थे, तो याद रखना, ठीक है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है, त्रिपिटक किसकी सॉरी किसका धार्मिक ग्रंथ है? तो अभी ऊपर मैंने बताया था विनय पिटक, अभिधम्म पिटक और सुत्त पिटक, ये तीनों के तीनों त्रिपिटक के नाम से जाने जाते हैं और ये गौतम बुद्ध से संबंधित हैं, ठीक है। तो बुद्धों का पवित्र ग्रंथ है त्रिपिटक। नेक्स्ट, आजीवक संप्रदाय, यहाँ लिखा है आजीवक एक संप्रदाय था, ये किससे संबंधित था? बुद्ध के सम सामायिक, इससे संबंधित था ये। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है, नालंदा विश्वविद्यालय विद्या का एक महान केंद्र था, यह किस धर्म से संबंधित था? तो याद रखना दोस्तों, नालंदा विश्वविद्यालय नालंदा जिला में बिहार में पड़ता है और ये बौद्ध धर्म की यहाँ ज्ञान स्थली थी, यह विद्या केंद्र था बौद्ध धर्म का, ठीक है। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है, किस मृतभांड पाटरी लिखा है यहाँ, तो इसका मतलब होता है मिट्टी के बर्तन, ठीक है। मृदभांड का मतलब होता है मिट्टी के बर्तन, ठीक है दोस्तों, समझ गए कि नहीं? तो मिट्टी के बर्तन इसका मतलब होता है। और यहाँ लिखा है कि किस मृदभांड पॉटरी भारत में द्वितीय शहरीकरण के प्रारंभ का प्रतीक माना गया। तो ये क्या लिखा है? चित्रित धूसर, जो धूसर मतलब मिट्टी से बने हुए और चित्रित, ठीक है। टेराकोटा के चित्र जो बर्तन होते थे, घड़ा वगैरह ऐसे होते थे, इनके ऊपर चित्रकारी की जाती थी, उन्हीं के बारे में यहाँ बताया जा रहा है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर है आपका, आरंभिक बौद्ध साहित्य किस भाषा में रचे गए? तो प्रारंभिक जो बौद्ध साहित्य हैं ये किस भाषा में लिखे गए? पाली भाषा में लिखे गए, ठीक है। और प्राकृत भाषा जो है ये महावीर स्वामी से संबंधित है। यहाँ लिखा है इच्छा सब कष्टों का कारण है, इच्छा सब कष्टों का कारण है, इसका प्रचार करने वाला धर्म कौन सा है? तो बौद्ध धर्म इसका प्रचार करने वाला है। जैन साहित्य को क्या कहते हैं? अंग कहा जाता है, ठीक है। जैन साहित्य को अंग कहा जाता है, याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, सर्वप्रथम बौद्ध परिषद कहाँ आयोजित किया गया? तो याद रखेंगे ये चीज़, ये राजगृह में पहला आयोजित किया गया था, ठीक है। दूसरा वैशाली में आयोजित किया था और आपका चौथा जो है कश्मीर कुंडल में वन में आयोजित किया गया था। अगला क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है, कौन सा शासक बुद्ध का सम, समकालीन था? तो बिंबिसार और प्रसेनजित, ठीक है। तो प्रसेनजित और बिंबिसार जो है ये गौतम बुद्ध के समकालीन शासक थे। और गौतम बुद्ध जब ज्ञान प्राप्त करने गए थे तो सबसे सबसे अंत में बिंबिसार से मिले थे और इन्हीं से वादा किया था कि जब हम ज्ञान की प्राप्ति करेंगे तो सबसे पहले हम महाराज आपके पास मिलेंगे आके। तो बिंबिसार जो था ये बहुत ही शक्तिशाली एक सम्राट था और इसने इसने हर्यक वंश की स्थापना की थी मगध में, ठीक है। तो मगध नरेश भी इसको कहा जाता है और ये प्रसेनजित भी एक विशेष राजा थे। अगला कनिष्क प्रथम, कनिष्क प्रथम किसका पृष्ठपोषक था? ठीक है, तो यहाँ पर कनिष्क प्रथम, कनिष्क जो शासक था ये किससे था? बौद्ध धर्म से संबंधित था। तो महायान बुद्धवाद, तो गौतम बुद्ध से संबंधित था और इनकी हीनयान और महायान चौथे बौद्ध संगीत जब हुआ था चौथा, तो उसी में ये दो भागों में बट गया था, ठीक है। बौद्ध धर्म इसी में दो शाखाएं बन गई थी, एक हीनयान बन गया था, एक महायान बन गया था। तो ये महायान शाखा से संबंधित हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन यहाँ दिया गया है, बुद्ध के प्रथम प्रवचन को क्या कहा गया? तो याद रखना गौतम बुद्ध ने पहला पद प्रवचन केवल अपने पांच साधकों को दिया था। इनमें पांचों का नाम था महानामा, बप्पा, भादिया, कौंडिन्य और अस्सागी। इन पांचों को महानामा, बप्पा, भादिया, कौंडिन्य और अस्सागी, इन पांच साधकों को सबसे पहले अपने प्रवचन सुनाए। और ये प्रवचन कहाँ सुनाए थे? सारनाथ में, ठीक है। सारनाथ कहाँ पड़ता है आपका? वाराणसी में, ठीक है। काशी से थोड़े आगे पड़ता है, वाराणसी में सारनाथ पड़ता है और वाराणसी जो है वो यूपी में है। तो यहाँ पर धर्म चक्र प्रवर्तन इसको कहा गया, जो इन पांच साधकों को इन्होंने अपने प्रवचन सुनाए थे, जो ज्ञान प्राप्त किए उसका, ठीक है, इसको धर्म चक्र प्रवर्तन कहा गया। और ये इसमें केवल छह ही लोग थे, एक थे गौतम बुद्ध और पांच इनके ये साधक थे, ठीक है दोस्तों। नेक्स्ट आगे चलते हैं, बौद्ध धर्म का संप्रदाय कौन सा नहीं है? ठीक है, तो बौद्ध धर्म का संप्रदाय थेरवाद, ये बौद्ध धर्म का संप्रदाय नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन यहाँ पर लिया गया है, लोगों से सीधे संपर्क रखने वाले, सीधे बात करने वाला राजा कौन था? तो सीधे ही बात करने वाला राजा था अशोक, जिसको सम्राट अशोक के नाम से जाना जाता है। अगला लिखा है, अशोक ने अपने सभी शिलालेखों में एक रूपता, ठीक है, से किस प्राकृत भाषा का प्रयोग किया? तो मगधी भाषा के इसमें उपयोग किया गया है। तो दोस्तों यहाँ पर पाली या फिर अन्य भाषा नहीं लिख देना, ये गलत हो जाएगा। मगधी भाषा यहाँ पर याद रखेंगे। अगला लिखा है बिंदुसार किस वंश का शासक था? तो बिंदुसार मौर्य वंश का शासक था। यहाँ पर सबसे पहले चंद्रगुप्त मौर्य, ठीक है, चंद्रगुप्त मौर्य, मौर्य वंश के संस्थापक। इसके बाद इनका लड़का आया बिंदुसार, और बिंदुसार के बाद इनका लड़का आया इसका नाम था अशोक, ठीक है, और अशोक के लड़के का नाम था महेंद्र, ठीक है, और इसकी एक बहन थी जिसका नाम था संघमित्रा। तो अशोक ने बौद्ध धर्म के प्रचार के लिए महेंद्र और संघमित्रा को सबसे पहले दूसरे देश मतलब श्रीलंका भेजा था, मौर्य जो बौद्ध धर्म है इसका प्रचार करने के लिए, ठीक है।
अगला यहाँ पर है, सांची में स्थित विशालतम स्तूप किस कला का माना जा सकता है? तो मौर्य कला का माना जाता है। वह शासक कौन सा था जिसने राज सिंहासन पर बैठने के लिए अपने पिता बिंदुसार की हत्या कर दी? तो दोस्तों यहाँ याद रखेंगे, अपने पिता बिंदुसार की हत्या अशोक ने की थी। ठीक है, तो अशोक शासक था और इसने अपने बहुत सारे भाइयों को भी मार दिया था। अगला क्वेश्चन यहाँ लिखा है, किस विदेशी यात्री ने भारत का दौरा सबसे पहले किया? तो मेगस्थनीज। तो याद रखेंगे दोस्तों, जब हम हाई स्कूल इंटरमीडिएट में पढ़ रहे थे उस समय एक पुस्तक बहुत ज़्यादा जो परीक्षा में पूछी जाती थी, इसका नाम था इंडिका। तो मेगस्थनीज ने इंडिका नामक एक पुस्तक लिखी जब ये इंडिया आया था, और इसमें इसने भारत के बारे में वर्णन किया है, इससे भारतीय इतिहास के बारे में जानकारी मिलती है। इंडिका नाम है मेगस्थनीज की पुस्तक का, तो याद रखेंगे। अंतिम दिनों में जैन धर्म अपना लिया था, तो कौन सा ऐसा शासक था जिसने अंतिम धर्म अंतिम दिनों में जैन धर्म अपनाया था? तो याद रखेंगे चंद्रगुप्त मौर्य ने अंतिम दिनों में जैन धर्म को अपनाया था और इनकी मृत्यु श्रवणबेलगोला जो कर्नाटक में पड़ता है, ठीक है, क्या श्रवणबेलगोला, ठीक है, ये पड़ता है कर्नाटक में, और यहीं पर इनकी उपवास के दौरान मृत्यु हो गई थी। तो अंतिम दिनों में चंद्रगुप्त मौर्य ने, ठीक है, जैन धर्म को अपना लिया गया था। और जैन धर्म में जिस व्यक्ति की उपवास के कारण मृत्यु हो जाती है उसको संलेखना कहा जाता है। तो दोस्तों याद रखना, जिस व्यक्ति की मृत्यु जैन धर्म में उपवास के कारण होती है उसको संलेखना कहा जाता है। चंद्रगुप्त मौर्य की मृत्यु श्रवणबेलगोला में हुई थी और ये श्रवणबेलगोला कर्नाटक में पड़ता है। ठीक है, ऐसा यही एक राजा था जिसने अपने अंतिम दिनों में जैन धर्म को अपना लिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ लिखा है, अशोक पर कलम कलिंग युद्ध का प्रभाव कहाँ दिखाई देता है? तो यहाँ पर लिखा है शिलाओं पर उत्कीर्ण तेरहवें राज्यादेश, इसके बारे में। नेक्स्ट है, एशिया के कई भाग कई भागों में बौद्ध संप्रदाय का प्रसार प्रसार करने के लिए, ठीक है, अशोक ने किसे नियुक्त किया था? तो यहाँ क्वेश्चन दिया गया है कि धर्म महामात्र, ठीक है, तो इसके अंतर्गत इनके पुत्र जिसका नाम अभी मैंने बताया महेंद्र और पुत्री संघमित्रा, ये भी आते थे। तो ये श्रीलंका मतलब दूसरे देश में बौद्ध धर्म का प्रचार करने के लिए गए थे। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर, सबसे पहली बार भारत में सात जातियों का अस्तित्व का स्वीकार किया, ठीक है, तो ये स्वीकार किया था मेगस्थनीज ने। अभी मैंने आपको ऊपर बताया इंडिका लेख, इंडिका जो पुस्तक है ये किसने किसने लिखी है? मेगस्थनीज। ये बहुत परीक्षा में आता है, इसलिए मैंने आपको ऑलरेडी पहले से ही बता रखा था। ये पुस्तक जो है इसके बारे में सबसे ज़्यादा चर्चा की गई है क्लास दस और ग्यारह की पुस्तकों में। नेक्स्ट अगला देखते हैं, किस व्यक्ति का नाम देव देवनाम प्रियदर्शी। तो दोस्तों याद रखना, देवनाम प्रियदर्शी जो था मौर्य राजा अशोक। अभी मैंने ऊपर बताया था कि अशोक जो था ये मौर्य वंश से संबंधित था, तो देवनाम प्रियदर्शी अशोक का नाम था। चंद्रगुप्त मौर्य ने सॉरी चंद्रगुप्त मौर्य के प्रसिद्ध गुरु चाणक्य किस विद्या केंद्र से संबंधित थे? दोस्तों यही अभी क्वेश्चन दो दिन पहले एसएससी जो कि एसएससी की परीक्षा हो रही है उसी में पूछा गया था, चंद्रगुप्त मौर्य के गुरु, ठीक है, यहाँ पूछा गया था चाणक्य किस गुरुकुल के शिक्षक थे, ऐसे क्वेश्चन पूछा गया था। तो इसका जवाब और चारा चाणक्य किस गुरुकुल के शिक्षक थे इसका जवाब दोनों का सेम है दोस्तों, याद रखना। तक्षशिला विश्वविद्यालय ये बहुत प्राचीन विश्वविद्यालय था और यहाँ भी, ठीक है, यहाँ संस्कृत में पढ़ाई होती थी। अगला, तक्षशिला विश्वविद्यालय वर्तमान में जो है पाकिस्तान में पड़ता है। अगला है, भारत के सॉरी मगध के उत्थान के लिए कौन सा प्रथम शासक उत्तरदायी है? ठीक है, तो ये है बिंबिसार, हर्यक वंश का संस्थापक। अगला क्वेश्चन है यहाँ, अशोक ने किस बौद्ध साधु से प्रभावित होकर बौद्ध धर्म अपनाया था? ठीक है, तो ये बौद्ध साधु का नाम याद रखेंगे कि अशोक के समय, ठीक है, अशोक ने जो बौद्ध धर्म अपनाया था इस साधु का नाम था उपगुप्त। इससे बौद्ध धर्म की दीक्षा ली थी सम्राट अशोक ने, उपगुप्त नाम था। अगला है, चंद्रगुप्त के दरबार में भेजा गया यूनानी राजदूत कौन था? मेगस्थनीज, जो बार बार नाम आ रहा है, इंडिका इसकी पुस्तक का नाम था। ठीक है, नेक्स्ट अगला क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है, किस वंश में कौटिल्य का वर्णन मिलता है? तो मौर्य वंश में कौटिल्य का वर्णन मिलता है। कौटिल्य, चाणक्य या विष्णुगुप्त, इनके तीन नाम थे। और कौटिल्य जो चाणक्य हैं इनके पिता का नाम चड़ी था। ठीक है, तो चड़ी इनके पिता का नाम था कौटिल्य का, इनके पुत्र चाणक्य थे। ठीक है, तो कभी-कभी चड़ी पुत्र भी कहा जाता है कि चड़ी पुत्र किसका अन्य नाम है, तो अपना याद रखना चड़ी पुत्र जो है ये किसका अन्य नाम है, चाणक्य का ही नाम है, क्योंकि चड़ी इनके पिता का नाम था। ठीक है, तो और एक बात बताते हैं आपको, जो चंद्रगुप्त सॉरी जो चाणक्य थे या कौटिल्य थे, इन्होंने इन्होंने जो मौर्यवंशी जो राजा थे ये तीन राजाओं के समय कार्य किया या इनकी शासन व्यवस्था को संभाला था। ठीक है, तो तीन राजाओं की शासन व्यवस्था इन्होंने सुधारी थी या संभाली थी। अगला क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है, मौर्य वंश के तत्काल बाद, ठीक है, किस वंश ने आकर मगध पर शासन किया? तो मौर्य के तुरंत बाद दोस्तों शुंग वंश आया था। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ दिया है, कलिंग के विरुद्ध अशोक के अभियान की जानकारी का मुख्य स्रोत है। ठीक है, तो शिलालेख यहाँ पर यह कितना हो गया, शिलालेख संख्या तेरह। ठीक है, तो शिलालेख संख्या तेरह में इसका वर्णन किया गया है। नेक्स्ट है, कौन सा वंश मौर्य के बाद आया? अभी ऊपर ये क्वेश्चन आ चुका है, तो अपना याद रखना शुंग वंश मौर्य के तुरंत बाद आया था। अगला क्वेश्चन यहाँ लिखा है, हस्तलिपियों के मूल संस्थापक और कौटिल्य के अर्थशास्त्र के संपादक कौन थे? तो आर आर साम शास्त्री, ठीक है, तो इसका संपादन किया था। लेखक जब पूछा जाता है कि अर्थशास्त्र का लेखन किसने किया या अर्थशास्त्र पुस्तक किसने लिखी, तो ये कौटिल्य नाम सामने आता है। लेकिन इनका संपादक के बारे में जब पूछेगा, ठीक है, तो आर साम, ठीक है, शास्त्री, ये चीज़, ये नाम अपना याद रखेंगे। इसका अर्थशास्त्र का संपादन जो है आर साम शास्त्री ने किया था। अगला क्वेश्चन है, सांची का स्तूप किस शासक ने बनवाया? तो ये सम्राट अशोक ऐसे थे जिन्होंने सांची का स्तूप बनवाया। कौटिल्य चाणक्य प्रधानमंत्री थे चंद्रगुप्त मौर्य के, इन्हीं के कारण चंद्रगुप्त मौर्य राजा बने, ठीक है, और इनके ये चंद्रगुप्त मौर्य के चाणक्य जो थे ये गुरु भी थे। चाणक्य के बचपन का नाम क्या था? विष्णुगुप्त नाम था, जो कि मैंने अभी बताया है। कौटिल्य इनका बाद में नाम पड़ा है, चाणक्य पहले नाम था, सबसे पहले इनका विष्णुगुप्त, उसके बाद चाणक्य, इसके बाद कौटिल्य। इनके पिता का नाम अभी मैंने बताया है, पिता का नाम चढ़ी था, ठीक है दोस्तों, याद रखेंगे। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर, वह है एकमात्र स्तंभ जिसमें अशोक ने स्वयं को मगध का सम्राट कहा है। तो भाब्रू अभिलेख याद रखेंगे, भाब्रू अभिलेख में अशोक ने स्वयं को मगध का सम्राट कहा था। अगला यहाँ पर क्वेश्चन है, अशोक के शिलालेखों में प्रयुक्त भाषा, तो प्राकृत भाषा अशोक के शिलालेखों में वर्णित मिलती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मेगस्थनीज ने भारत को कितने कितनी श्रेणियों में विभाजित किया था? तो मेगस्थनीज ने भारत को सात श्रेणियों में विभाजित किया गया था किया था। मेगस्थनीज की पुस्तक का नाम ऊपर भी बता चुके हैं, इंडिका, ठीक है। मौर्य काल में शिक्षा का प्रसिद्ध केंद्र था तक्षशिला, और यहाँ पर संस्कृत में पढ़ाई होती थी, वेदों का ज्ञान यहाँ पर करवाया जाता था। अगला लिखा है, अशोक ने अशोक ने बौद्ध होते हुए भी हिंदू धर्म में आस्था नहीं छोड़ी, इसका प्रमाण है तो देव नाम प्रिय देव नाम प्रिय की उपाधि, ठीक है, तो ये हिंदू से संबंधित नाम है। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर, प्रसिद्ध यूनानी राजदूत मेगस्थनीज भारत में किसके राज दरबार में आया था? तो अपना याद रखना, चंद्रगुप्त मौर्य के राज दरबार में आया था। चंद्रगुप्त मौर्य के साथ मेगस्थनीज ने अपनी लड़की की शादी भी करवाई थी, और जो मेगस्थनीज की लड़की का नाम था हेलेना, ठीक है। तो दोस्तों याद रखना, हेलेना के साथ चंद जो मेगस्थनीज था, मेगस्थनीज ने अपनी लड़की की शादी चंद्रगुप्त के साथ करवा दी थी, ठीक है। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। अगला है विशाख दत्त, विशाख दत्त के प्राचीन नाटक मुद्रा राक्षस, ठीक है, का विषय वस्तु चंद्रगुप्त मौर्य के समय राज दरबार, ठीक है। मुद्रा राक्षस जो था ये दोस्तों एक व्यक्ति था और ये आमात्य था, ठीक है, आमात्य था। तो आमात्य जो होता है एक उच्चाधिकारी होता है, और ये मुद्रा राक्षस अमात्य घनानंद, ठीक है, के शासनकाल में था और घनानंद के साथ ये रहता था। तो इन्हीं के मतलब जो मुद्रा राक्षस था विशाख दत्त ने इसके बारे में पूरा वर्णन किया है। यहाँ पर लिखा है कि विशाख दत्त के प्राचीन नाटक मुद्रा राक्षस विषय वस्तु है, तो मौर्य साम्राज्य के समय के में राज दरबार की। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट अगला लिखा है, वह कौन सा शासक है जिसका नाम देवनाम प्रियदर्शी भी था? तो सम्राट अशोक। ठीक है, ये क्वेश्चन ऊपर हो चुका है। अगला है, कौटिल्य का अर्थशास्त्र संबंधित है राजनीति से। मुद्रा राक्षस नामक पुस्तक किसने लिखी? विशाख दत्त ने। अगला लिखा है, वर्तमान नगर पालिका शासन का कौन सा कार्य मौर्यकालीन भी मौर्यकालीन भी प्रचलित था? तो इसका आंसर है, सही जवाब है जन्म एवं मृत्यु का पंजीकरण। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस एक राज्य देश में अशोक ने अशोक के व्यक्तिगत नाम का उल्लेख मिला है? तो मास्की अभिलेख। कौटिल्य महामंत्री थे चंद्रगुप्त मौर्य के। सांची का स्तूप अशोक ने बनवाया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अशोक अशोक के शिलालेखों को पढ़ने में सर्वप्रथम किसने ख्याति हासिल की? तो जेम्स प्रिंसेप ने अठारह सौ सैंतीस में अशोक के शिलालेखों को पढ़ा था। सेंड्रोकोट्स से चंद्रगुप्त मौर्य की पहचान हुई विलियम जेम्स ने की। अंतिम मौर्य सम्राट बृहद्रथ था। Thank you for my watching video. दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर एकदम नए हैं तो लाइक करना ना छोड़िएगा। जीत हम आपकी करवाएंगे, जीत उसी की होगी जो मेहनत करेगा। और वीडियो आप कंटिन्यू हमारा आगे बढ़ाते रहिए, अपने दोस्तों में शेयर करते रहिए, लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए। Thank you. शुभ दिन।